जय हिंद। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी Jharkhand बोर्ड के मैट्रिक के छात्रों का 25 मार्च को होने वाले गणित की परीक्षा के लिए कुल मिलाकर 40 वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर लेकर आया हूं, जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसमें से बहुत सारे प्रश्न आपको 25 मार्च के होने वाले बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए हम लोग सीरियल नंबर 1 से लेकर 40 तक के सभी प्रश्नों को एक एक करके हल करते हैं। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं पहला सवाल से। पहला सवाल है, छियानवे के अभाज्य गुणनखंड में दो का अधिकतम घात क्या है। तो पहले छियानवे का अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं। छियानवे को पहले अभाज्य गुणनखंड करेंगे, पहले दो से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा अड़तालीस, फिर दो से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा चौबीस, फिर दो से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा बारह, फिर दो से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा छः, फिर दो से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा थ्री। अब देखते हैं दो का अधिकतम मान कितना होगा, तो दो कितना बार आया एक दो तीन चार पाँच, यानी दो के पावर पाँच गुना तीन। तो बोल रहा है कि दो का अधिकतम मान कितना होगा, तो दो का अधिकतम मान कितना हुआ पाँच, जो ऑप्शन नंबर चार में दिया हुआ है, इसलिए इसका राइट आंसर चार हो जाएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। दूसरा नंबर सवाल है, यदि भाग एल्गोरिथम में ए बराबर बी क्यू प्लस आर दिया हो, में ए बराबर बहत्तर और बी बराबर नाइन, तो आर का मान क्या हो जाएगा। तो ए बराबर बी क्यू प्लस आर दिया हुआ है, जहाँ ए क्या है भाज्य है, बी क्या है भाजक है, क्यू क्या है भागफल है और आर क्या है शेषफल। तो देखते हैं इसको, भाज्य बराबर क्या होता है भाजक गुने भाजक गुने भागफल जोड़ शेषफल। ठीक है, तो भाज्य बराबर कितना दिया हुआ है बहत्तर दिया हुआ, यानी ए का मान कितना दिया हुआ बहत्तर, और भाजक भाजक कितना दिया हुआ है नौ दिया हुआ है, और भागफल कितना है, भागफल तो निकालना है आर, और शेषफल कितना हो जाएगा शेषफल। तो देखते पहले भाग बहत्तर को भाग से बहत्तर को भागा देते हैं नौ से, नौ अठी बहत्तर, यानी इसका शेषफल कितना आया जीरो। तो हमको क्या पूछा गया था आर, आर फॉर रिमाइंडर, तो रिमाइंडर कितना हो जाएगा इसका जीरो, जो कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है एक नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट सवाल। तीसरा नंबर सवाल है रूट फाइव क्या है, तो रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। नेक्स्ट सवाल है चौथा चौथा नंबर है उनतीस बटा तीन सौ तैंतालीस का दशमलव प्रसार क्या कैसा होगा, तो उनतीस बटा तीन सौ तैंतालीस का दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती होगा। नेक्स्ट पाँच नंबर सवाल है, ग्राफ से बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी है। तो शून्यक की संख्या निकालते हैं, देखते हैं एक्स एक्सिस को कितनी बार टच किया गया है। एक्स एक्सिस को एक बार यहाँ टच किया गया है और एक बार यहाँ टच किया गया है, यानी दो बार टच किया गया है, तो इसमें शून्यकों की संख्या दो होगा, जो ऑप्शन नंबर तीन में दिया हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है छः नंबर, बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का शून्यक क्या होगा। तो एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का शून्य क्या होगा, x minus x square minus three बराबर जीरो, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा plus minus root under three आ जाएगा। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन में, चार नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है एक्स बराबर एक माइनस रूट अंडर थ्री और एक प्लस रूट अंडर थ्री दिया हुआ है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। सात नंबर सवाल है, शून्यकों का योग चार दिया हुआ है और गुणनफल एक दिया हुआ है, तो द्विघात बहुपद क्या होगा? तो इसका एक फॉर्मूला होता है x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta, यानी अल्फा प्लस बीटा जो है वो शून्यकों का योग दिया हुआ है और अल्फा इंटू बीटा दिया हुआ है वो शून्यकों का गुणनफल दिया हुआ है। बस बैठा देते हैं तो एक्स स्क्वायर माइनस शून्यकों का योग कितना दिया हुआ चार, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर चार दिया हुआ यानी फोर एक्स हो जाएगा, प्लस अल्फा इंटू बीटा कितना दिया हुआ एक, यानी इसका जो इक्वेशन बनेगा एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस वन। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है? दो नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, इसका राइट आंसर दो हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट आठ नंबर सवाल दिया हुआ है, दो चरों में रैखिक समीकरण का व्यापक रूप क्या है? तो दो चर वाले रैखिक समीकरण का जो सूत्र होता है A x plus B y plus C बराबर जीरो हो गया। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है? तो ये दो नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है A x plus B y plus C बराबर जीरो। नेक्स्ट नौ नंबर सवाल है, रैखिक समीकरण युग्म असंगत है तो आलेख की रेखाएं होगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर समांतर होगी। रैखिक समीकरण युग्म असंगत है तो आलेख की रेखाएं क्या होगी? समांतर होगी। नेक्स्ट दस नंबर सवाल दिया हुआ है, टू एक्स माइनस वाई बराबर पाँच और three x plus two y बराबर चार का हल क्या होगा? तो इसको सॉल्व करना पड़ेगा। टू एक्स माइनस वाई बराबर पाँच दिया हुआ है और three x plus two y बराबर चार। तो सबसे पहले या एक्स को बराबर कर लीजिए या वाई को बराबर कर लीजिए। तो चलिए हम वाई को बराबर कर लेते हैं। यहाँ वाई टू वाई दिया हुआ है या वाई सिर्फ माइनस वाई है, इसको क्या करते हैं दो से गुना कर देते हैं और इसको वाई के आगे क्या एक है इसका कोफिशिएंट, इसको एक से गुना कर देते हैं। अब गुना करते हैं, देखते हैं दो से इसको गुना करेंगे तो फोर एक्स हो जाएगा माइनस टू वाई बराबर दस, और फिर इसको एक से गुना करेंगे तो three x plus two y बराबर चार। अब प्लस माइनस से ये टू वाई ये टू वाई कट गया, चार तीन सात एक्स हो गया और दस चार चौदह, यानी एक्स बराबर कितना आ गया सात से इसको भी काट देते हैं दो बार में तो एक्स बराबर दो। अब ये एक्स बराबर दो है वो इक्वेशन नंबर वन या टू किसी में भी रख सकते हैं। तो इक्वेशन नंबर वन दिया हुआ है टू एक्स माइनस वाई बराबर पाँच, तो एक्स का मान दो रखना है तो दो गुने दो माइनस वाई बराबर पाँच, यानी चार माइनस पाँच बराबर चार माइनस वाई बराबर पाँच, तो वाई बराबर क्या हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा। तो क्या निकल गया एक्स बराबर टू, एक्स बराबर टू और वाई बराबर माइनस वन। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है? एक नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है एक्स बराबर टू वाई बराबर माइनस वन। चलिए चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर।
नेक्स्ट ग्यारह नंबर सवाल है, समीकरण निकाय x प्लस टू वाई बराबर थ्री और फाइव एक्स प्लस के वाई बराबर पंद्रह के अनगिनत हल होने के लिए के का मान क्या होगा? तो के का मान क्या होगा, यानी एक्स का कोफिशिएंट कितना दिया हुआ एक, यानी एक्स बटा यहाँ कितना दिया हुआ फाइव एक्स बराबर यहाँ कितना दिया हुआ टू वाई, और इसके इस, इस इक्वेशन में के वाई दिया हुआ है, वाई से वाई कट गया, ये एक्स एक्स कट गया, यानी के का मान निकालना चाहें तो के बराबर क्या हो जाएगा, पाँच को दो से गुना कर देंगे, पाँच दूनी दस, यानी के का मान कितना हो गया दस, जो कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, दो नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट बारह नंबर सवाल है, कौन एक द्विघात समीकरण है? तो चार ऑप्शन दिया हुआ है, सबको सॉल्व करेंगे और देखेंगे कौन सा द्विघात समीकरण है। तो हम पहले ही सॉल्व कर चुके थे, तो ऑप्शन नंबर तीन में दिया हुआ है कौन सा द्विघात समीकरण है, तो इसी को सॉल्व करते हैं और देखते हैं द्विघात समीकरण आता है कि नहीं। Two x minus one x minus three बराबर क्या दिया हुआ है, एक्स प्लस पाँच और एक्स माइनस वन। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, पहले एक को रोकते हैं, टू एक्स को एक्स से गुना करेंगे कितना आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर, और फिर टू एक्स को थ्री से गुना करेंगे तो माइनस सिक्स एक्स, और फिर माइनस वन को अगर एक्स से गुना करेंगे तो माइनस एक्स, और माइनस वन को माइनस थ्री से गुना करेंगे तो प्लस थ्री बराबर, और फिर इसको पाँच क्या करते हैं, एक्स को एक्स से गुना करते हैं तो एक्स स्क्वायर, फिर एक्स को माइनस वन से गुना करेंगे तो माइनस एक्स प्लस पाँच को एक्स से गुना करेंगे तो पाँच एक्स, और पाँच को फिर माइनस वन से गुना करेंगे तो माइनस पाँच। अब सॉल्व करते हैं, ये माइनस एक्स ये माइनस एक्स दोनों कट गया, और ये एक्स स्क्वायर है ये टू एक्स स्क्वायर है, अगर ये एक्स स्क्वायर बराबर के इधर आएगा तो घट जाएगा, तो क्या होगा एक्स स्क्वायर, और ये माइनस सिक्स एक्स है, यहाँ plus six x six x है, तो बराबर के इधर आएगा तो ये भी माइनस में हो जाएगा, तो माइनस सिक्स एक्स और माइनस फाइव एक्स कितना हो जाएगा माइनस ग्यारह एक्स, और ये तीन दिया हुआ है और ये माइनस है तो प्लस में इधर होगा तो क्या हो जाएगा प्लस में, तो तीन प्लस पाँच यानी आठ हो जाएगा। तो ये देखिए द्विघात समीकरण आ गया, एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स प्लस आठ, इसलिए इसका राइट आंसर तीन नंबर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट तेरह नंबर सवाल है, द्विघात समीकरण three x square minus five x plus two बराबर जीरो का विविक्तर का मान क्या होगा, यानी डी का मान निकालने बोल रहा है। तो हम जानते हैं कि डी बराबर क्या होता है, b square minus four a c. तो इसमें ए का मान दिया हुआ है थ्री, बी का मान दिया हुआ है माइनस पाँच, सी का मान दिया हुआ है दो। इसमें बैठा के देखते हैं डी का मान कितना निकलता है। तो बी स्क्वायर है, तो बी का मान कितना दिया हुआ है माइनस पाँच, तो माइनस पाँच का स्क्वायर माइनस चार गुना ए, ए का मान कितना दिया हुआ थ्री, तो थ्री हो गया, और सी का मान कितना दिया हुआ दो, तो पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस माइनस चार तीन बारह दूनी चौबीस, तो पच्चीस में से चौबीस गया एक बचेगा, जो डी का मान कितना निकल गया डी बराबर वन, डी बराबर वन कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है दो नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल चौदह है, चौदह नंबर सवाल है, द्विघात समीकरण two x square plus x plus चार बराबर जीरो के डी का मान क्या होगा। फिर डी का मान पूछा है, तो इसमें भी डी का मान क्या हो जाएगा, डी बराबर b square minus four a c. तो बी, बी का मान कितना है, एक्स का कोफिशिएंट कितना है एक। देखिए ये हो गया इसको लिखते हैं A x square plus B x plus C के फॉर्म में लिखे हैं। तो ए का मान दो हो गया, बी के मान एक्स के आगे कुछ नहीं है तो एक गुना होता है तो बी बराबर वन हो गया, सी बराबर चार हो गया, ठीक है। इसमें बैठाते हैं बी स्क्वायर यानी एक्स के आगे कितना है एक, तो एक के स्क्वायर माइनस चार गुना एक, यानी ए दिया हुआ है, ए का कितना दिया मान दिया हुआ दो, और सी का मान कितना दिया हुआ चार, तो एक माइनस चार चक सोलह दूनी बत्तीस, यानी एक में से बत्तीस गया कितना बचेगा माइनस इकतीस। अब देखते हैं माइनस इकतीस कौन सा ऑप्शन में, तीन नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, इसलिए इसका राइट आंसर थ्री हो जाएगा माइनस इकतीस। और नेक्स्ट पंद्रह नंबर सवाल है, द्विघात समीकरण में अधिकतम घात होता है। द्विघात समीकरण, सबसे पहले द्विघात समीकरण लिखते हैं हम। द्विघात समीकरण होता क्या है, A x square plus B x plus C. पूछ रहा है कि अधिकतम घात कितना होगा, तो अधिकतम घात कितना दिया हुआ, दो दिया हुआ है, तो दो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी जो ऑप्शन नंबर तीन में दिया हुआ है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सोलह नंबर सवाल है, ए पी दो छः दस चौदह का सार्व अंतर, यानी इसका सार्व अंतर निकालना है, डी का मान निकालना है। तो देखते हैं दिया हुआ दो छः दस चौदह का सार्व अंतर, यानी डी का मान क्या होता है, प्रथम संख्या माने दूसरा संख्या माइनस प्रथम संख्या, तो दोनों को जो घटाएंगे वही हमारा डी का मान हो जाएगा। सब में देखिए इसका अंतर कितना दिया हुआ चार दिया हुआ, इसका भी अंतर चार दिया हुआ, इसका भी अंतर चार दिया हुआ है, इसलिए डी का मान कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, दो नंबर ऑप्शन में डी का मान चार हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। सत्रह नंबर सवाल है, एपी दिया हुआ दो सात बारह का दसवां पद क्या होगा। तो हम जानते हैं ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D. तो दसवां पद पूछ रहा है, तो ए का मान कितना दिया हुआ, ए का मान दिया हुआ दो प्लस एन माइनस वन, यानी एन का मान कितना दिया हुआ दस, तो दस में दस माइनस वन और डी का मान निकालना है, तो डी का मान क्या होता है, दोनों का अंतर होता है, दो में से सात या सात में से दो गया कितना बचेगा पाँच, और बारह में से सात भी घटाएंगे पाँच, सब में इसका सर्वांतर कितना निकलेगा पाँच ही निकलेगा डी का मान, तो पाँच। अब इसको सॉल्व करते हैं, दो प्लस दस में से एक गया नौ, नौ पचे पैंतालीस, तो जोड़ के कितना आ जाएगा सैंतालीस। अब देखते हैं सैंतालीस कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, एक नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, इसलिए इसका राइट आंसर एक हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है, यदि किसी एपी में एल बराबर अट्ठाईस, एस बराबर एक सौ चौवालीस, एन बराबर नौ, तो ए का मान क्या होगा। तो इसको भी बनाने के लिए एक फॉर्मूला होता है, एस एन बराबर N by two A plus L हो गया, ठीक है। तो देखते सभी बैठाते सब सबको, एन बराबर कितना दिया हुआ नौ, तो नौ बटा दो, और ए का मान कितना दिया हुआ है, ए का मान तो निकालना ही है, ए प्लस एल का मान कितना दिया हुआ अट्ठाईस, और एस एन का मान कितना दिया हुआ एक सौ चौवालीस। अब इसको सॉल्व करते हैं, नौ से भाग देंगे एक सौ चौवालीस में, सोलह नौ एक सौ चौवालीस हो गया। अब फिर दो इसको क्या करेंगे गुना कर देंगे, यानी बत्तीस बराबर ए प्लस अट्ठाईस, तो ये अट्ठाईस बराबर के उधर जाएगा तो घट जाएगा, तो ए बराबर कितना हो जाएगा बत्तीस में से अट्ठाईस गया तो चार बचेगा। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, दो नंबर ऑप्शन में है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। सभी समबाहु त्रिभुज होते हैं, सभी समबाहु त्रिभुज सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं, दो नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट बीस नंबर सवाल है, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज बी डी एफ दो समबाहु त्रिभुज इस प्रकार हैं कि डी भुजा बी सी का मध्य बिंदु है। त्रिभुज ए बी सी और बी डी का क्षेत्रफल का अनुपात क्या हो जाएगा? इसका क्षेत्रफल का अनुपात चार अनुपात एक हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट इक्कीस नंबर सवाल है, त्रिभुज ए बी सी में डी ई पैरेलल बी सी दिया हुआ है, त्रिभुज ए बी सी दिया हुआ है, त्रिभुज ए बी सी बोल रहा है कि डी ई पैरेलल है बी सी के, डी ई जो है वो बी सी के समानांतर है, ये समानांतर है इसका। तो बोल रहा है ए डी बराबर पाँच दिया हुआ है, ए डी बराबर पाँच दिया हुआ है और डी बी बराबर तीन दिया हुआ है। तो पूछा है ए ई और ई सी का मान, तो जो ए डी बटा ए डी बटा डी बी का मान होगा सेम चीज़ वही ए ई बटा ई सी का होगा, इसलिए ए ई का मान भी पाँच होगा और ई सी का मान भी तीन ही होगा। ठीक है, तो ए ई बटा ई सी का जो मान होगा, ए ई बटा ई सी का जो मान होगा वो पाँच बटा तीन होगा। तो पाँच बटा तीन ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट बाईस नंबर सवाल है, बिंदु दिया हुआ है दो तीन की दूरी मूल बिंदु से होगी, तो इसका फॉर्मूला होता है root under x square plus y square. तो क्या हो जाएगा, एक्स का मान दिया हुआ दो, तो दो का स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा, तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ हो जाएगा, बराबर रूट अंडर तेरह। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, तीन नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है रूट अंडर तेरह। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। चलिए तेईसवां प्रश्न को देखते हैं। बिंदु P माइनस दो और आठ और नौ, अच्छा नौ के जगह यहाँ बिंदु Q होना चाहिए, नौ के जगह बिंदु Q माइनस छः और माइनस चार को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु क्या होगा, तो मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु इसको निकाल लेंगे, दो नंबर ऑप्शन में है माइनस चार और दो होगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट चौबीस नंबर सवाल है, यदि किसी त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल जीरो हो तो त्रिभुज के शीर्ष बिंदु होती है, तो त्रिभुज का शीर्ष बिंदु जो है वो संरेखी होती है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट पच्चीस नंबर सवाल है, पच्चीस नंबर सवाल है टेन थीटा बराबर बारह बटा पाँच दिया हुआ है, तो साइन थीटा का मान क्या हो जाएगा, तो टेन थीटा बारह बटा पाँच, टेन थीटा बराबर क्या होता है पी बटा बी, यानी इसको कर सक कह सकते हैं लंब बटा आधार। तो ट्रिपलेट होता है पाँच बारह तेरह, इसका ट्रिपलेट होता है, तो पाँच और बारह दिया हुआ है तो इसका कर्ण क्या हो जाएगा, कर्ण का मान निकल जाएगा तेरह। तो अब इसमें पूछा क्या है, साइन थीटा का मान, तो साइन थीटा बराबर क्या होता है पी बटा एच, और पी क्या है इसमें लंब है और एच क्या है कर्ण है। तो लंब का मान कितना दिया हुआ बारह और कर्ण का मान कितना निकाले तेरह, यानी बारह बटा तेरह। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, दो नंबर ऑप्शन में दिया हुआ बारह बटा तेरह। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट छब्बीस नंबर सवाल है, यदि root under three sec theta बराबर दो दिया हुआ है तो थीटा का मान क्या होगा? तो root under three sec theta बराबर दो, तो सेक थीटा तो सेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा? दो बटा, ये गुना में इधर है तो इधर क्या हो जाएगा? भागा में, तो सेक थीटा बराबर दो बटा रूट अंडर थ्री। तो देखते हैं कि सेक थीटा का कितना डिग्री का मान दो बटा रूट अंडर थ्री होता है। तो सेक थीटा का साठ डिग्री का मान, साठ डिग्री नहीं सॉरी तीस डिग्री का मान दो बटा रूट अंडर थ्री होगा, क्योंकि कोस थर्टी का मान, कोस थर्टी का मान कितना होता है? दो बटा सॉरी रूट अंडर थ्री बटा दो। तो कोस थर्टी का उल्टा होता है सेक, तो इसलिए थीटा बराबर तीस डिग्री होगा, जो ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है कोस नाइन्टी माइनस थीटा, तो cos ninety, cos ninety minus theta, cos ninety minus theta बराबर क्या होता है? साइन थीटा होता है। कोस नाइन्टी माइनस थीटा बराबर साइन थीटा। तो कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है? एक नंबर ऑप्शन में है साइन थीटा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। साइन स्क्वायर दस डिग्री प्लस कोस स्क्वायर दस डिग्री का मान क्या होगा? तो हम जानते हैं sine square theta, sine square theta plus cos square theta बराबर वन। तो sine square theta plus cos square theta, यानी थीटा का मान दस डिग्री दिया हुआ है, तो साइन स्क्वायर दस डिग्री प्लस कोस स्क्वायर दस डिग्री का मान भी कितना होगा? एक होगा, जो ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। उनतीस नंबर सवाल है, उनतीस नंबर सवाल है साइन अठारह डिग्री बटा कॉस बहत्तर डिग्री का मान क्या होगा? तो साइन अठारह डिग्री बटा कॉस बहत्तर डिग्री, तो इसको चेंज कर लेते हैं पहले। साइन, इसको लिख सकते हैं साइन नब्बे माइनस बहत्तर, यानी नब्बे में से बहत्तर घटाएंगे तो अठारह आ जाएगा, साइन अठारह बटा कॉस बहत्तर डिग्री। तो साइन नाइन्टी माइनस थीटा होता है, कॉस थीटा का मान होता है कॉस, तो कॉस थीटा, थीटा बराबर कितना हो गया? बहत्तर डिग्री बटा कॉस बहत्तर डिग्री। ये कॉस बहत्तर से कॉस बहत्तर कट गया, यानी एक बार में कटेगा, तो इसका राइट आंसर एक होगा। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है? दो नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल तीस नंबर सवाल है, बाह्य स्पर्श करने वाले दो वृत्तों की उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा होती है। बाह्य स्पर्श करने वाले दो वृत्तों की उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा होती है, एक होती है, जो ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट इकतीस नंबर सवाल दिया हुआ है, दी गई आकृति में ओपी बराबर पाँच दिया हुआ है, ओपी बराबर पाँच और पी ए का मान कितना दिया हुआ? चार, तो ओ ए का लंबाई पूछ रहा है। तो ओ पी, ओ पी का मान कितना दिया हुआ? पाँच, पी ए का मान कितना है? चार, तो पूछ रहा है ओ ए की लंबाई कितना होगा। हम जानते हैं, एक ट्रिपलेट जानते हैं, ट्रिपलेट है तीन चार और पाँच का, जिस तरह पाँच बारह तेरह का था ट्रिपलेट, उसी तरह तीन चार पाँच उसका ट्रिपलेट होता है, जिसमें से एक पाँच दिया हुआ, चार दिया हुआ, तो ओ ए का मान पूछ रहा है, तो ओ ए का मान कितना हो जाएगा? तीन। तो कौन सा ऑप्शन में तीन दिया हुआ? तीन नंबर ऑप्शन में है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर।
नेक्स्ट सवाल है बत्तीस नंबर, एक बिंदु ए वृत्त के केंद्र से पाँच सेंटीमीटर दूरी पर है, वृत्त के बिंदु बी पर पर ए बी स्पर्श रेखा है जिसकी लंबाई चार सेंटीमीटर है, तो वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। इसमें भी ट्रिपलेट लगा सकते हैं, तीन चार पाँच का ट्रिपलेट लगा सकते हैं, पाँच दिया हुआ चार दिया हुआ है, तो इसमें से तीसरा क्या होगा, तीन होगा, जो ऑप्शन नंबर तीन में दिया हुआ है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। तैंतीस नंबर सवाल है, एक वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है तो उसकी परिधि क्या होगी। तो वृत्त का जो व्यास दिया हुआ है यानी डी चौदह दिया हुआ है, तो उसका त्रिज्या सबसे पहले निकाल लेते हैं, आर बराबर डी बटा दो यानी चौदह बटा दो बराबर सात, यानी आर का मान कितना निकल गया सात। तो इसकी परिधि, तो वृत्त का परिधि हम जानते हैं इसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर, तो दो गुने बाईस बटा सात गुने आर का मान सात, सात से सात कट गया, बाईस दूनी कितना हो गया चौवालीस, तो चौवालीस कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, तीन नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या है। चौंतीस नंबर सवाल है, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या है, तो त्रिज्या कितना दिया हुआ है, आर बराबर सात, और अर्धवृत्त का क्षेत्रफल सबसे पहले जानते हैं कि वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, तो हमको अर्धवृत्त का निकालना है तो दो से भागा दे देंगे, pi r square by two. अब इसको सॉल्व करते हैं, पाई का मान जानते हैं कि बाईस बटा सात होता है, और आर स्क्वायर, आर का मान कितना दिया हुआ सात, तो सात गुने सात, अब बटा दो करते हैं, दो से कर देते हैं, सात से सात कट गया, दो से ग्यारह, ग्यारह सती सतहत्तर, सतहत्तर कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, एक नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट पैंतीस नंबर सवाल है, चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के उस चाप की लंबाई क्या होगी जो केंद्र पर नब्बे डिग्री का कोण अंतरित करती है। तो देखते हैं सवाल को, आर बराबर कितना दिया हुआ है, चौदह सेंटीमीटर, आर बराबर चौदह सेंटीमीटर, और कोण दिया हुआ है थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री। इसको सबसे पहले रेडियन में चेंज करते हैं, तो नाइन्टी गुना पाई बाय एक सौ अस्सी, इसको भागा देंगे नौ दूनी अठारह यानी पाई बाय टू रेडियन आ गया। ठीक है, और हम जानते हैं क्या, चाप बराबर कोण गुना त्रिज्या। ठीक है, तो चाप हमको निकालना है, वृत्त की चाप की लंबाई पूछ रहा है, चाप की लंबाई निकालना है, और कोण कितना निकाले, पाई बाय दो रेडियन, पाई बाय दो रेडियन, और त्रिज्या कितना दिया हुआ है, चौदह सेंटीमीटर दिया हुआ है, चौदह सेंटीमीटर। दो से इसको भागा देंगे तो दो सती चौदह, और पाई का मान पाई गुना सात आ गया, पाई का मान हम जानते हैं थ्री पॉइंट वन फोर होता है, गुना सात से गुना करेंगे तो लगभग में बाईस के आसपास में आएगा, जो ऑप्शन नंबर तीन में दिया हुआ है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट छत्तीस नंबर सवाल है, अर्धगोले के संपूर्ण सतह का क्षेत्रफल क्या होता है। तो अर्धगोले के संपूर्ण सतह का जो क्षेत्रफल होता है वो थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, जो ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर दो हो जाएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर। अर्धगोले का संपूर्ण सतह का क्षेत्रफल फॉर्मूला है, आप भी याद कर लीजिएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सैंतीस नंबर सवाल है, प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याओं का माध्य क्या होगा? तो प्रथम पांच प्राकृतिक संख्या कौन सी होगी? एक, दो, तीन, चार और पाँच। इसका माध्य निकालना है, तो माध्य निकालना सभी को जोड़ दीजिए और जितना संख्या उसे भागा दे दीजिए। तो पाँच चार नौ तीन बारह दो चौदह एक पंद्रह, कितना संख्या है? एक दो तीन चार पाँच, पाँच से भागा दे देते हैं, पाँच दिया पंद्रह। इसका राइट आंसर हो जाएगा थ्री, जो कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट अड़तीस नंबर सवाल है, चर मान तीस, पाँच, दो, बाईस, चौदह, छब्बीस और दस की माध्यिका क्या है? तो सबसे पहले माध्यिका निकालने के लिए सबसे पहले इसको अरेंज करेंगे छोटा से बड़ा में। तो छोटा से बड़ा में अरेंज करते हैं। सबसे पहले सबसे छोटा क्या आएगा? दो आएगा, फिर पाँच आएगा, उसके बाद फिर चौदह आएगा, फिर बाईस आएगा, फिर छब्बीस आएगा, सॉरी यहाँ दो पाँच, उसके बाद दस आएगा, ठीक है, दस, फिर चौदह, फिर बाईस, फिर छब्बीस और फिर तीस। देखिए यहाँ संख्या कितना दिया हुआ? एक दो तीन चार पाँच छः सात। यहाँ भी कितना दिया हुआ? एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। तो इसमें जो बीच वाला सजा के जो बीच वाला होगा वो इसका माध्यिका होगा, ठीक है। तो ये हमारा माध्यिका हो जाएगा। इधर भी तीन संख्या है, एक दो तीन, इधर भी तीन संख्या है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? चौदह, जो ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट उनचालीस नंबर सवाल है, एक सिक्के को उछालने पर चीत पानी की प्रायिकता क्या होगी? तो चीत पाने की प्रायिकता क्या होगी? एक बटा दो। और पूछेगा कि पट पाने की भी प्रायिकता क्या होगी? एक बटा दो होगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है एक बटा दो। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट चालीस नंबर सवाल है, निम्न में से कौन सी घंटा घटना प्रायिकता नहीं हो सकता है? तो कौन सी घटना है जो प्रायिकता नहीं हो सकता है? तो इसकी प्रायिकता निकालते कैसे हैं? इसका प्रायिकता जो होगा जीरो पी ए एक हो जाएगा, ठीक है। तो जीरो से एक के बीच लाई करना चाहिए। तो देखते हैं ऑप्शन नंबर एक में एक पॉइंट एक, तो एक पॉइंट एक है, इसको दशमलव हटाएंगे तो दस हो जाएगा। जो लगभग एक से, जो लगभग एक से दस, दस को अगर ग्यारह से भागा देंगे, दस को दस भाग, दस को भागा देंगे ग्यारह में, तो लगभग एक से ज़्यादा आ जाएगा, ठीक है। तो एक से ज़्यादा नहीं आना चाहिए, जीरो और एक के बीच आना चाहिए। तो जीरो और एक के बीच नहीं, ये लगभग एक से थोड़ा ज़्यादा आएगा, तो इसका यही इसका राइट आंसर हो जाएगा एक, वन पॉइंट वन, इसका प्रायिकता नहीं हो सकता है। तो इस तरह से हम लोगों ने इस वीडियो में आप सभी Jharkhand बोर्ड के क्लास टेन के छात्रों को 25 मार्च को होने वाले गणित के लिए 40 वीवीआई प्रश्नों के उत्तर को देखा है। इसके बाद अगले वीडियो में मैं आपके लिए उन्नीस वीवीआई सब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर भी लेकर आऊँगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।